Hello friends, welcome to my YouTube channel G K Infotuber. Friends, NCERT geography हमारी चल रही है, क्लास सेवन हमारी बाकी है, सिक्स और एट हमने कंप्लीट कर ली। और कल हमने किया था पर्यावरण के बारे में, है पर्यावरण क्या होता है, स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल और जैवमंडल के बारे में पढ़ा और पारितंत्र के बारे में पढ़ा। आज हम देखते हैं हमारी पृथ्वी के अंदर क्या है, पृथ्वी की जो परतें हैं उनके बारे में पढ़ेंगे और स्थलमंडल और और भी बाकी चीज़ें हम जानेंगे। हमारी पृथ्वी के जो अंदर का आंतरिक जो भाग है उसके बारे में हम जानेंगे। तो पढ़ते हैं आज हम लेसन नंबर टू, हमारी पृथ्वी के अंदर। हमारी पृथ्वी एक गतिशील ग्रह है। गतिशील का मतलब गति करती रहती है, मोशन। पृथ्वी की जो गतियां हैं आपने पढ़ा होगा, परिक्रमण गति, परिभ्रमण, इसलिए इसको गतिशील ग्रह भी बोलते हैं, इसको जीवंत ग्रह भी बोलते हैं, क्योंकि इसके ऊपर हमारा जीवन संभव है और इसके ऊपर पानी भी है, स्थल भी है। इसके अंदर और बाहर निरंतर परिवर्तन परिवर्तन होता रहता है। इसके अंदर भी परिवर्तन होता रहता है और बाहर भी। बाहर तो हम देखते ही हैं, लेकिन अंदर भी इसमें परिवर्तन होता रहता है। वो कैसे होता है वो हम देखेंगे। क्या आपने कभी सोचा कि पृथ्वी के आंतरिक भाग में क्या है, पृथ्वी किन पदार्थों से बनी है? तो आपके दिमाग में भी ये क्वेश्चन आया होगा। तो पृथ्वी के आंतरिक भाग की हम बात करेंगे। पृथ्वी के ऊपर तो हमने देख लिया स्थल है, जल है और वायुमंडल है और जैवमंडल है, वो सब देख लिया। लेकिन पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है वो अभी हम जानेंगे इसके बारे में। तो आंतरिक जो भाग है वो एक प्याज की तरह पृथ्वी एक के ऊपर एक सहकेंद्री परतों से बनी है। एक के ऊपर मतलब एक परत, एक के ऊपर एक परत, ऐसे है। पृथ्वी की सतह की सबसे ऊपरी परत, जिसकी कल भी हमने बात करी कि जो परपट्टी है उसकी एक पतली परत होती है, वो स्थल मंडल कहलाती है। तो ये सबसे पतली परत सबसे ऊपर होती है, जो हमें मिट्टी के रूप में हमें दिखती है। ये महाद्वीपीय संहति में 35 किलोमीटर और समुद्री सतह में केवल 5 किलोमीटर तक है। अगर महाद्वीपों की बात की जाए तो 35 किलोमीटर तक है और समुद्री सतह की बात की जाए तो 5 किलोमीटर तक है। महाद्वीपीय संहति मुख्य रूप से सिलिका और एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम जैसे खनिजों से बनी है, इसलिए हम इसको सियाल बोलते हैं या सीएल भी बोल देते हैं। सियाल मतलब सी, सिलिका प्लस एल्यूमिनियम, इन दोनों को मिला के सीएल बोल देते हैं। सी, वहाँ से सी उठा लिया और यहाँ से एल उठाया तो सिलिका और एल्यूमिना कहा जाता है। महासागर की जो परपट्टी है वो मुख्यतः सिलिका और मैग्नीशियम की बनी है, इसलिए इसे सीमे कहा जाता है। तो महासागरों की परपट्टी की अगर बात की जाए तो वो क्या है, सीमा, जैसे सियाल, सीमा, निफी आपने सुना होगा। तो महाद्वीपीय जो सैंती है वो मुख्य रूप से किसकी बनी होती है, सिलिका और इसको सियाल बोलते हैं। और जो महासागर है, महाद्वीप की बात है तो सियाल, और अगर महासागर की बात है वो सीमे, इसमें सिलिकॉन और मैग्नीशियम मिलकर के ये बनी हुई होती है, इसलिए इसको सीमे कहा जाता है। अगर बात आती है महासागरीय परपट्टी की तो आप इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे आप सीमे। अगर बात आती है महाद्वीपीय तो इसको बोलेंगे आप सियाल। तो ये है पृथ्वी का आंतरिक भाग, आंतरिक क्रोड, उसके बाद में बाह्य क्रोड। पहले सबसे पहले वो सबसे ऊपर होती है परपट्टी, उसके बाद में इसके ऊपर होती है, इसके अंदर जाके मेंटल होती है और मेंटल मेंटल के अंदर जा करके होती है क्रोड। बिल्कुल आंतरिक जो हिस्सा होता है पृथ्वी का उसको हम क्रोड बोलते हैं। इससे थोड़ा सा ऊपर जाओगे मेंटल, और बिल्कुल ऊपरी सतह जो हमें दिखती है वो परपट्टी, जिसको हम स्थलमंडल भी बोलते हैं।
तो विश्व विश्व की सबसे गहरी खान दक्षिणी अफ्रीका में स्थित है, क्या आप जानते हैं? और इसकी गहराई लगभग चार किलोमीटर और तेल की खोज में इंजीनियर इसको छः किलोमीटर गहराई तक खोज चुके हैं। तो विश्व की सबसे गहरी खान कहाँ पे है? दक्षिणी अफ्रीका के अंदर है। पृथ्वी के केंद्र तक पहुँचने के लिए आपको समुद्र की सतह पर 6000 किलोमीटर गहराई तक खोदना होगा। अगर आपको पृथ्वी की सतह केंद्र तक पहुँचना है, मतलब ये आंतरिक जो क्रोड है यहाँ तक पहुँचना है तो। उसके बाद आती है, ये हमने बात कर ली महासागरीय और महाद्वीपों की। तो महाद्वीपीय संहति में क्या है, ये 35 किलोमीटर और समुद्र में 5 किलोमीटर तक दिखती है। तो ये परपट्टी है, ये महाद्वीप है, ये महासागर है और ये महासागरीय परपट्टी है। उसके बाद में इसकी त्रिज्या लगभग 3500 किलोमीटर है और यह मुख्यतः निकिल और लोहे की बनी होती है, इसलिए इसे नीफे कहते हैं। केंद्रीय क्रोड का तापमान और दाब है वो काफ़ी उच्च होता है। जो केंद्रीय क्रोड है जो इसके अंदर है उसको हम क्या बोलते हैं, उसका तापमान और दाब है वो काफ़ी ऊंचा होता है। और इसकी त्रिज्या लगभग 3500 किलोमीटर है और ये निकिल और लोहे की बनी है, इसलिए इसको नीफ नीफे बोल देते हैं। निकिल मतलब आ, निकल जो धातु होती है और फेरस का मतलब आ, लोहे की मात्रा होती है इसके अंदर। तो निकिल और फेरस दोनों से मिलकर ये नीफे इसका नाम है। और केंद्रीय क्रोड का तापमान और दाब है वो काफ़ी उच्च होता है। कई बार ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट लेसन है ये। पृथ्वी के आयतन का केवल एक परसेंट हिस्सा ही परपट्टी है और चौरासी परसेंट हिस्सा है वो मेंटल और पंद्रह परसेंट हिस्सा है वो क्रोड है। तो आपने देख लिया जो आंतरिक जो क्रोड है ये फिफ्टीन परसेंट पंद्रह परसेंट है, मेंटल है वो चौरासी परसेंट है और सिर्फ ये एक परसेंट हिस्सा है वो परपट्टी का कहलाता है। उसके बाद में हम बात करते हैं शैल और खनिज। पृथ्वी की परपट्टी है वो अनेक प्रकार के शैलों से बनी है। पृथ्वी की परपट्टी बनने वाले पदार्थ में खनिज पदार्थ किसी भी प्राकृतिक पिंड को शैल कहते हैं। शैल विभिन्न रंग, आकार और गठन की हो सकती है। तो जो पृथ्वी की परपट्टी का मतलब सबसे ऊपरी परत है वो शैलों से बनी है। चट्टानों के टूटने से मिट्टी बन गई और मिट्टी से फिर ये परपट्टी बन गई, ऐसे करके इसमें खनिज पदार्थ भी होती है, ह्यूमस भी होता है। और शैल है वो विभिन्न रंग और आकार और गठन की हो सकती है। तो मुख्य रूप से शैल है वो तीन प्रकार की होती है। एक आग्नेय शैल होती है, इग्नियस जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, अवसादी सेडिमेंट्री और कायांतरित शैल जिसको मेटामॉर्फिक शैल बोलते हैं। तो इग्निशियस, सेडिमेंट्री और कायांतरित ये तीन शैल होती है, एक आग्नेय शैल, अवसादी शैल और कायांतरित शैल। जब द्रवित मैग्मा जो ठंडा होकर ठोस हो जाता है, जो मैग्मा निकलता है तो वो द्रव अवस्था में होता है, लेकिन वो ठंडा होकर के जब ठोस बन जाता है तो इस शैल को आप क्या बोलते हैं, आग्नेय शैल कहते हैं। इसको प्राथमिक शैल भी कहते हैं क्योंकि सबसे पहले बन रही है ये। और आग्नेय शैल आगे फिर दो प्रकार की होती है, एक अंतर्भेदी और एक बहिर्भेदी। तो क्या आप ज्वालामुखी, ज्वालामुखी का आपको पता होगा, ज्वालामुखी से जो मैग्मा निकलता है वो ठंडा होकर ठोस हो जाता है तो वो आग्नेय शैल का रूप बन जाता है क्योंकि वो आग से बना हुआ है, इसलिए इसको आग्नेय भी बोल देते हैं। और ये प्राथमिक शैल होती है, सबसे पहले बनती है। और फिर प्राथमिक शैल भी आगे दो प्रकार की होती है, एक अंतर्भेदी शैल और एक बहिर्भेदी। क्या आप ज्वालामुखी से निकलने वाले लावा की कल्पना कर सकते हैं? वास्तव में आग की तरह लावा है जो द्रवित मैग्मा ही लावा है जो पृथ्वी के आंतरिक भाग से निकल कर सतह पर आ जाता है।
जब ये द्रवित लावा पृथ्वी की सतह पर आता है तो तेजी से ठंडा होकर के ठोस बन जाता है और परपट्टी पर इस प्रकार से बने शैल को बहिर्भेदी शैल कहते हैं। ये बाहर आकर के बनता है इसलिए इसको बहिर्भेदी कहते हैं। और इसकी संरचना बहुत महीन दानों वाली होती है, बहुत पतले पतले दाने होते हैं इसमें। उदाहरण के लिए जैसे बेसाल्ट है, दक्कन पठार है, वो बेसाल्ट शैलों से बना हुआ है। द्रवित मैग्मा कभी कभी भूपर्पटी के अंदर गहराई में ही ठंडा हो जाता है। कई बार वो बाहर ना आकर के अंदर ही ठंडा हो जाता है वो लावा, तो उसको आप क्या बोलेंगे फिर, अंतर्भेदी शैल बोलेंगे। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए शैल कितने प्रकार की होती है, तीन प्रकार की, एक इग्निशियस, एक सेडिमेंट्री और तीसरा मेटामॉर्फिक। इग्निशियस मतलब आग्नेय शैल है, जब लावा निकल करके जो ठंडा हो जाता है, ठोस अवस्था में आ जाता है, तो उसको आग्नेय शैल कहते हैं। अगर वो पृथ्वी के अंदर ही ठंडा हो जाता है बाहर आने से पहले, तो उसको अंतर्भेदी, अगर वो बाहर आकर के ठंडा होता है तो उसको बहिर्भेदी शैल बोलेंगे। तो इसका उदाहरण अगर आपसे पूछ लिया जाए तो बेसाल्ट इसी प्रकार का एक उदाहरण है। उसके बाद में है, धीरे धीरे ठंडा होने के कारण ये बड़े दानों का रूप ले लेते हैं और ग्रेनाइट बन जाता है। फिर इसका ग्रेनाइट ऐसे ही शैल का उदाहरण है। लेई, मसाला और दानों का चूर्ण बनाने के लिए जिन अपघर्षण पत्थरों का उपयोग होता है वो ग्रेनाइट के बने होते हैं। फिर क्या होता है, शैल लुढ़क कर चटक कर एक दूसरे से टकरा कर छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाती है, तो वो छोटे कणों को हम क्या बोलते हैं, अवसाद कहते हैं। ये अवसाद हवा, जल आदि के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचकर जमा कर दिए जाते हैं। तो जब शैल वो टूटकर, लुढ़क कर, चटक कर और एक दूसरे से टकराकर जब टुकड़ों में टूट जाती है तो आप उन छोटे कणों को अवसाद कहते हैं। और ये अवसाद क्या होते हैं, हवा, जल और आदि के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर, मतलब हवा उड़ा करके ले जाती है या वायु के साथ वो बह के चले जाते हैं और पानी के साथ बह के चले जाते हैं, तो ये क्या होते हैं, एक दूसरी जगह पे चले जाते हैं। ये अदृढ़ अवसाद दबकर और कठोर शैल की परत बनाते हैं। इस प्रकार की शैलों को आप अवसादी शैल कहते हैं। तो आपको समझ आ गया होगा, आग्नेय शैल जो लावा ठंडा होने से बनती है, उसके बाद वो शैल लुढ़क कर चटक कर एक दूसरे टकरा कर जब टुकड़ों में टूट जाती है तो उनको अवसाद कहते हैं। और वो अवसाद क्या होता है, वो धीरे धीरे करके कठोर शैल की परत बना लेते हैं और इस प्रकार की शैलों को आप अवसादी शैल कहते हैं। उदाहरण के लिए जैसे बलुआ पत्थर है, वो रेत के दानों से बनता है और इन्हीं शैलों में पौधों, जानवरों और अन्य सूक्ष्म जीवाणु जो होते हैं वो कभी इन शैलों पर रहे हैं तो जीवाश्म भी इनके इसी के अंदर अवसादी शैल के अंदर पाया जाता है, अवसाद पाए जाते हैं मतलब। उसके बाद में है जीवाश्म। जीवाश्म होते क्या हैं, तो शैलों की जो परतों के अंदर दबे हुए मृत जो पौधे हैं या जंतुओं के अवशेष हैं उनको जीवाश्म कहते हैं, क्योंकि वो जब टुकड़े टुकड़े इधर उधर फैलती हैं तो उसके अंदर वो चीज़ें मिल जाती हैं। तो शैलों की परतों के अंदर जो दबे मृत पौधे होते हैं या जंतुओं के अवशेष होते हैं उनको हम जीवाश्म कहते हैं। उसके बाद में आती है हमारी तीसरी शैल। तो आपने देखा अवसादी शैल, उदाहरण के लिए बलुआ पत्थर या अवसादी शैल का उदाहरण है। अगर बेसाल्ट की आप बात करें तो आग्नेय शैल का उदाहरण है। उसके बाद में सूक्ष्म जीवाणु जो कभी इन शैलों पर रहे हैं वो जीवाश्म होते हैं। जीवाश्म भी आपको पता चल गया, मृत पौधे या जंतुओं के जो अवशेष होते हैं उनको जीवाश्म बोलते हैं। आग्नेय और अवसादी शैल उच्च ताप और दाब के कारण कायांतरित शैल में परिवर्तित हो सकती है। जब उसके ऊपर उच्च ताप और उच्च दाब का फर्क पड़ता है तो कायांतरित शैल में परिवर्तन हो सकता है उसमें। उदाहरण के लिए जैसे चिकनी मिट्टी है वो स्लेट में, चिकनी मिट्टी से ही तो बनती है स्लेट, और चूना पत्थर है वो संगमरमर में परिवर्तित हो जाता है तो वो कायांतरित में परिवर्तित हो जाती है। शैल हमारे लिए बहुत उपयोगी है और कठोर शैलों का उपयोग है वो सड़क, घर और इमारत बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। आप पत्थरों का उपयोग कई खेलों में करते हैं, उदाहरण के लिए जैसे सात पत्थर पिट्ठू, चिबड्डी जैसे स्टापू या किटकिट वाला, पाँच पत्थर जैसे गिट्टियों वाला हो गया। आप अपने दादा दादी, माता पिता, पड़ोसियों से पूछकर कुछ अन्य खेलों की जानकारी प्राप्त करें। तो शैल हमारे लिए बहुत उपयोगी है। कठोर शैलों का उपयोग हम सड़कों में, घरों में और इमारत बनाने के लिए करते हैं और पत्थरों का उपयोग भी हम कई खेलों में करते हैं, तो वो शैलों से बने होते हैं। तो ये हमने देखा जैसे अनेक स्मारक के चित्र एकत्रित किए और पता कीजिए कि वो किन शैलों से बने हैं। जो चित्र आपने एकत्रित किए हैं, जैसे लाल किला ये लाल बलुआ पत्थर से बना है, तो आपने अभी देखा है लाल बलुआ पत्थर किस प्रकार की शैल का उदाहरण है लाल बलुआ पत्थर। तो अभी अभी आपने थोड़ी सी देर पहले ही देखा है लाल बलुआ पत्थर, तो बलुआ पत्थर है वो अवसादी शैल का उदाहरण है। उसके बाद में हमारा दूसरा है संगमरमर। अब संगमरमर है वो किससे बनता है? संगमरमर भी आपने अभी अभी देखा है, चूना पत्थर है जो संगमरमर में, तो ये कायांतरित शैल का उदाहरण है। तो ये आपने देखा, तो ये हमारा कौन सा है? अवसादी शैल, सेडिमेंट्री जिसको आप बोल देते हैं रॉक। और ये हमारा कौन सा है? मेटामॉर्फिक, कायांतरित। कायांतरित मतलब वो उससे बन जाता है फिर कायांतरित। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि किन्हीं निश्चित दिशाओं में एक प्रकार की शैल चक्रीय तरीके से एक दूसरे में परिवर्तित हो जाती है। एक शैल से दूसरे शैल में परिवर्तन होने की इस प्रक्रिया को शैल चक्र कहते हैं। धीरे धीरे करके इनका एक चक्कर चलता है और आप जानते हैं कि द्रवित मैग्मा जब ठंडा होकर ठोस आग्नेय शैल बन जाता है और ये आग्नेय शैल फिर टुकड़ों में टूट करके एक स्थान से दूसरे स्थान पे अवसादी शैल बना देते हैं। ये आपने ऊपर भी देखा। और ताप और दाब के कारण फिर ये आग्नेय शैल और अवसादी शैल है वो कायांतरित शैल में बदल जाते हैं और अधिक दाब और ताप के कारण ये कायांतरित शैल फिर पिघल जाती है। फिर कायांतरित शैल बनने के बाद क्या होता है, जब इसकी के ऊपर अगर अधिक ताप और दाब लगाया जाए तो पुनः पिघल के फिर मैग्मा बन जाती है ये, और वो मैग्मा फिर ठंडा होकर फिर आग्नेय शैल बन जाता है। आग्नेय शैल फिर टुकड़ों में टूट के फिर अवसादी बन जाती है, अवसाद फिर ताप और दाब लगने से कायांतरित बन जाते हैं। तो इस तरह से इनका ये चक्र है वो चलता रहता है। जैसे सबसे पहले मैग्मा निकला, मैग्मा निकलने से आग्नेय शैल बना, आग्नेय शैल बनने के बाद में अवसाद, अवसादी बना टुकड़ों में टूट करके, और फिर ये अवसाद के बाद में क्या हुआ, फिर ये इसके ऊपर ताप और दाब लगा तो ये कायांतरित बन गया, कायांतरित के ऊपर फिर ताप और दाब लगा तो ये पिघल करके मैग्मा बन गया और मैग्मा से फिर अवसाद। तो इस तरह से इनका एक शैल चक्र है वो चलता रहता है। शैल विभिन्न खनिजों से बनी होती है। खनिज प्रकृति प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं और जिनका निश्चित भौतिक गुण धर्म और निश्चित रासायनिक मिश्रण होता है। ऐसे आप किसी चीज़ को शैल नहीं कह सकते, उनका एक निश्चित भौतिक गुण धर्म होता है, कठोर होनी चाहिए शैलें, जैसे देखने में निश्चित एक रासायनिक मिश्रण होता है जिसके अंदर अवसाद होता है, हवा है जैसे, और खनिज होते हैं। खनिज मानव जाति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। कुछ का उपयोग ईंधन की तरह होता है, जैसे कोयला है, प्राकृतिक गैस है, पेट्रोलियम है। इनका उपयोग उद्योगों, औषधि और उर्वरक में भी होता है, जैसे लोहा है, एल्यूमिनियम है, सोना है, यूरेनियम है। तो आपके राज्य में कौन कौन से खनिज पाए जाते हैं, अपनी कक्षा में दिखाने के लिए कुछ नमूने एकत्रित कीजिए, ये आपके लिए काम है।
और पृथ्वी की तीन परतें कौन कौन सी है? सबसे पहला क्वेश्चन हमारा यही है, भूपर पट्टी, उसके बाद में मेंटल और उसके बाद में क्रोड। शैल क्या है? कठोर शैलें, जो आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था, कठोर जो चीज़ें होती हैं जो हमारे मैग्मा के ठंडा होने से बनती है और लावा के ठोस रूप से बनती है। और उसके बाद में तीन प्रकार की शैलों के नाम, तो इग्निशियस शैल, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक। आग्नेय शैल, अवसादी और कायांतरित। बहिर्भेदी और अंतर्भेदी का निर्माण कैसे होता है? जब लावा ठंडा होकर के बाहर ठोस रूप ले लेता है तो उसको बहिर्भेदी बोलेंगे, जब वो अंदर रह करके ठोस रूप ले लेता है तो उसको अंतर्भेदी बोलेंगे। शैल चक्र से आप क्या समझते हैं? तो शैल चक्र मैंने अभी अभी आपको समझाया है कि पहले मैग्मा ठंडा होता है, फिर वो शैल बनाता है और ठोस शैल फिर वो उसको मतलब टुकड़ों में टूट जाता है तो अवसादी शैल बना लेता है। अवसादी शैल पे ताप दाप लगाने से कायांतरित और कायांतरित फिर पिघलने से वो मैग्मा बना देते हैं। तो इस तरह से शैल चक्कर चलता रहता है। शैलों के का, क्या उपयोग है? तो आपने देखा है सड़कों में काम आते हैं, उर्वरक वगैरह ये सब चीज़ें बनाने में, इमारतों को बनाने में, रोडों बनाने रोड बनाने में काम आते हैं। कायांतरित शैल क्या है? कायांतरित शैल मैंने अभी अभी बताया है। अवसादी शैल के ऊपर जब उच्च ताप और दाब लगता है तो कायांतरित शैल का रूप ले लेता है। उसके बाद में द्रवित मैग्मा से बने शैल क्या कहलाते हैं? द्रवित मैग्मा से बना शैल क्या कहलाता है? आग्नेय शैल कहलाता है। पृथ्वी की सबसे भीतरी परत किस, किसको बोलेंगे आप? क्रोड को बोलेंगे। ये हो गया आग्नेय, भीतरी क्रोड जो पंद्रह परसेंट है, मेंटल है वो चौरासी परसेंट और परपट्टी है वो एक परसेंट है। सोना, पेट्रोलियम और कोयला किसके उदाहरण है? ये खनिज के उदाहरण है। शैल जिसमें जीवाश्म होता है वो क्या होता है? वो अवसादी शैल होती है जिसके अंदर जीवाश्म, पौधे और जंतुओं के अवशेष पाए जाते हैं। पृथ्वी की सबसे पतली परत कौन सी है? तो एक परसेंट जिसका आयतन है तो वो परपट्टी होएगी सबसे पतली परत।